वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जिनको यदि आप करते हैं तो ना केवल आपकी किस्मत आपका साथ देना शुरू कर देती। बल्कि आपका कोई भी सपना हो वो पूरा होता ही होता है। आपको आज हम उन लौंग के उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनका उप्योग करके ना केवल आप अपने भाग्य का साथ पा सकते हैं। बल्कि इन उपायों को करने के पश्चाथ आप अपने जीवन में जिस कार्य को भी शुरू करेंगे, उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। दोस्तों आपने देखा होगा कि यदि किसी ज्योतिशी के पास जाते हैं, तांत्रिक के पास जाते हैं, पंडित के पास जाते हैं और अपनी समस्या बताते हैं, तो वह आपको ऐसे सिर्फ उपाय बताते हैं जो बहुत ज्यादा खर्चीले होते हैं और बहुत ज्यादा कठिन होते हैं जिसमें आपका बहुत समय भी व्यर्थ होता है लेकिन यदि आप हमारे इस वीडियो को अंत तक देखते हैं और लॉंग के उन उपायों को समझ लेते हैं जो हम आपको बताने जा रहे हैं तो दोस्तों यकीन मानिये आपके जीवन की आधी से ज्यादा समस्या सिर्फ एक लॉंग से समाप्थ हो सकती है कोई भी पूजा पाठ हो उसमें लॉंग का प्रयोग अवश्य ही होता लेकिन क्या आप जानते हैं कि वास्तव में लॉंग एक की प्रयोग का एक खास महत्व बताया गया है लॉंग जहाँ पर हमारे लिए बहुत ज्यादा फाइदेमंद होती है बताया गया कि पूजा में लॉंग का उपाय किया जाए तो पूजा भी सिद्ध हो जाती है इसलिए जोतिश शास्त्र में तंत्र के हर प्रकार की परेशानियों से मुक्ति पा सकते हैं बलकि लौंग का एक सरल सा उपाय करने पश्चा आपके जीवन में आप खुद देखेंगे। कैसे आपको सुक, सम्रिध्धी, धन, दौलत, एश्वर्य की प्राप्ति होगी। दोस्तों, हिंदु धर्म में लौंग का प्रयोग आज से नहीं, बलकि सदियों से चला हुआ आ रहा है। लौंग को न केवल स्वास्थे की दृष्टी से बहुत अच्छा माना गया है, बलकि तंत्र शास्त्र की दृष्टी से भी बहुत ही ज्यादा उप्योगी माना गया है। कहा जाता है कि लौंग का उपाय यदि मां लक्षमी जी के सामने किया जाए तो मां लक्षमी जी का तुरंत ही हमको आशीरवाद और वर्दान मिल जैसा हमने आपको वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं कि मां लक्ष्मी जी की पूजा में यदि लॉंग का उपयोग ना किया जाए तो उनकी पूजा संपन्न नहीं मानी जाती है। आज इस वीडियो में हम आपको जानकारियां देने जा रहे हैं जो लॉंग से आपको करनी हैं। लॉंग के उपाय करके आप अपने जीवन में खुद देखेंगे कि कैसे चमतकारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। आपके जीवन आप कैसे भी परेशानी से जूज रहे हो। जैसे मा, लीजिए आप जॉब की तैयारी करकर के ठक चुके थे, आपकी जॉब नहीं लग रही थी, किसी बीमारी ने आपको जकड लिया था, बीमारी ठीक नहीं हो रही थी, आपके घर की बरकत रुख गई है, उन्नती रुख गई, आपके जीवन में धन नहीं आ रहा है आप पैसों की तंगी की वजह से बहुत परिशान है, आप कैसी भी परिशानी में पड़े हो दोस्तों, बस इस वीडियो को बिना भगाये लास्ट तक देख लीजिए, इस वीडियो को देखने के पश्चाद, आपको खुद पता चलेगा, कि लॉन का प्रयोग करके, कैसे आप अपने जीवन की हर मनो कामना जैसे मान लीजिए, आप चाहते थे तो आपकी जौब लग जाएगी, आपका बंद बड़ा व्यापार चल पड़ेगा, किसी संपत्ती को आप खरीदना चाहते थे, वह संपत्ती आपकी हो जाएगी, बीमारी से आपको मुक्ती मिल जाए आप पर और आपके परिवार पर सदा बनी मा लक्ष्मी जी के आशीरवाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नती करें, बहुत ही आगे जाएं, कभी भी आपको किसी भी चीज की कमीना हो, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ, पह इसने भी हम आपको बताने जा रहे हैं, इन उपायों को किस मुहूर्थ पर करना है, इस चीज को आप लॉंग समझ लीजेगा, ताकि उपाय करें, आप तो उसका लाब आपको अवश्य ही मिले, और दोस्तों एक बात का ध्यान ध्यान रखिएगा, हम जब भी उपाय करते ह लॉंग के हमें नियमों का पालन करना, चाहिए नियमों का पालन किये बिना कोई भी उपाय करेंगे, आप तो उसका लाब आपको नहीं मिलेगा, तो कौन सा उपाय किस दिन करना है, यह बात आप लॉंग जरा समझ लीजेगा, और अभी तक आपने को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजेगा सबसे पहला उपाय है धन प्राप्ति का महा उपाय यदि आपके जीवन में धन आना बंद हो गया है धन आ ही नहीं रहा है और आप इस चीज को लेकर के बड़ा ही परिशान है आप चाहते हैं कि आपके जीवन में धन भी आए तो धन आए बोड के भी और के भी और उसमें वृद्ध भी हो तो आपको क्या करना होगा एक बड़ा सरल सा उपाय आपको हम बताने जा रहे हैं ये उपाय आपको लगातार पांच रविवार करना है पांच रविवार पश्चात आपको मा लक्ष्मी का वर्दान मिलेगा ही मिलेगा क्योंकि यहां आज का उपाय नहीं बलकि प्राचीन काल के समय का महा उपाय है आपको बस एक काम करना है कि एक डिब्बी लेनी है कांच के ले लीजिए प्लास्टिक के लिए लीजिए उसको आधा नमक से भर दीजिए छोटी सी डिब्बी लीजिएगा ज्यादा बढ़ीना लीजिएगा शुक्रवार का दिन मा लक्ष्मी जी का दिन होता है आपको रविवार की शाम को महालक्ष्मी जी के सामने बैठना है, जो आपके घर में, जहां पर महालक्ष्मी जी की फोटो लगी है, लगी हुई है, वहाँ पर आपको बैठना है, सूर्यास्त के पश्चात नहाने धोने के पश्चात बैठी, एक पूर्व दिशा में पहले घी का दिपक जला दीजिए, वह इस प्रकार से है A.U.M. श्री श्री नमन। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों। श्री नमहा इस बीस मंत्र का जाब कम से एक हजार एक बाहर कीजिएगा। अब आपको क्या करना है? किसी डिब्बे में दो लॉंग डाल देनी है। दो लॉंग डालने के पश्चाथ इसको लाल कपड़े में बांध लेना है। और अपनी तिजोरी में अलबी मारी में जहां से भी पैसे का लेन देन करते हैं रख देना है। अगले रविवार को फिर से उस डिब्बे को निकाल कर लाए। दो लॉंग मंत्र पढ़ने के पश्चाथ डाल दीजिए। पांच शुक्रवार के पश्चाथ उस डिब्बे में दस लॉंग हो जाएंगे। और इस डिब्बी को अपनी अलबिमारी में तिजोरी में रखे रहने दीजिएगा जहां आप लॉंग पैसे का लेन देन करते हैं। देखिए यह उपाय जो आप करेंगे इस उपाय को करने के पश्चाथ आप खुद देखेंगे कि आपके जीवन में आर्थिक कष्टों से तो आपको मुक्ती मिलेगी ही मिलेगी। उपाय यदि आपके घर में रोज लड़ाई जगड़ा ग्रहकलेश हो रहा है। आप देख रहे हैं कि आपके घर के लोग एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते हैं। तो आपको क्या करना चाहिए। एक उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं ध्यान से सुनिएगा। एक पीतल की कटोरी ले लीजिए, पीतल का पात्र ले लीजिए, यदि आपके पास ये दोनों नहीं है, तो कोई मिट्टी का दिया ले लीजिए। कुछ भी ऐसा ले लीजिए, जिस पर आप लौंग पांच तीन कपूर और दो इलायची चला सके। आपको ये उपाय करना है, शनिवार की शाम को शनिवार के सूर्यास्त के पश्चात आपको पांच लौंग तीन कपूर और दो इलायची जलाना है, और इसका धुआ पूर गर द्वार पर रखिये और घर के मुख्य द्वार पर पानी मार दीजिए यदि यह उपाय आप लोगों ने साथ दिन लगातार कर लिया तो आपके घर पर जो भी नकारात्मक शक्ति थी बुरी शक्ति थी ऐसी कोई शक्ति वास कर रही थी जिसके वजह से घर का माहौल देखिये आपको खुद इसका प्रभाव देखने को मिलेगा तीसरा उपाय है दोस्तों बंद पड़े व्यापार को चलाने का उपाय यदि आपका व्यापार पहले चल रहा था फिर बार आपका ठप पड़ गया और आप चाहते हैं कि आपका व्यापार चल जाए तो यह मह उपाय कीजिए जो आपको हम बताने जा रहे हैं देखिये मंगलवार का दिन हनुमान जी महाराज का दिन होता है आपको किसी भी लाल कपड़े में लेना है ग्यारह लॉंग और पांच गोमती चक्र बहुत से सुनिएगा दो ग्यारह लॉंग और पांच गोमती चक्र पुत्री को हनुमान जी के दाएं चरन से छुआ करके आपको अपने व्यापार स्थान के धन स्थान पर रख देना है, जहां से पैसे के लेंदेन करते हैं, बस इतना आपको करना है। अब जो आपको उपाय बताने जा रहे हैं, दोस्तों, वो है शुक्र ग्रह को मजबूत बनाने का महान उपाय दोस्तों, जिस व्यक्ति का शुक्र ग्रह होता है, उस व्यक्ति का मान के चलिए कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाता है, उस व्यक्ति के जीवन में धन भी चारों शुक्रवार के दिन मा लक्षमी जी का दिन होता है और शुक्रवार के दिन सूर्यास्थ से पहले आप लोगों को नहाना है धोना है नहाने धोने के पश्चात किसी भी पीपल पेड़ पर चले जाईए और पीपल पेड़ को एक लोटा जल अर्पित करने के पश्चात उस तरफ एक तरफ आपको अपनी बाई तरफ एक लौंग बाहर देनी है सिर्फ इतना करना है कि अपनी बाई तरफ एक लौंग बढ़ा दीजिए और उस पीपल पेड की तीन परिक्रमा करके घर वापसा यह प्रयोग आपको लगातार पांच शुकरवार करना है पांच शुकरवार यह उपाय यदि आप कर लेते हैं तो मान लीजिए आपका जो ग्रह बहुत ही कमजोर हो गया था वह शुकर ग्रह मजबूत हो जाएगा और मा लक्षमी जी के आशीरवाद से आपके जीवन में धन संबंधित सारी परेशानियां भी समाप्त हो जाएगी और धन चारों दिशाओं से खीचा हुआ चला आएगा आशा है कि आज की इस प्र